ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक है arthropod borne disease. क्लास शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, कुछ भी लिखने की जरूरत नहीं है। क्लास के नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए जाएंगे, वहां से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं हमारा entomology वाला चैप्टर जो है उसका पहला topic, that is arthropod borne disease. ठीक, तो भाई अब हमने बोला कि हमको entomology वाला चैप्टर शुरू करना है, उसमें arthropod Borne Diseases पढ़ेंगे। तो भैया ये entomology का मतलब क्या होता है? That is कि ये जो मेडिकल entomology टर्म है इसका मतलब क्या होता है, ये बहुत बड़ा सवाल है भैया, है ना। मेडिकल entomology, देखो entomology में तो बहुत सारी चीजें आ जाएंगी। हम मेडिकल entomology में कौन-कौन सी चीजें पढ़ेंगे? That is उन arthropods के बारे में पढ़ेंगे जो मेडिकली इंपॉर्टेंट होते हैं। मतलब कि वो arthropods, देखो बहुत सारे arthropods हैं, आ, वो बहुत सारी बीमारियां कराते हैं। हम मुख्यतः उनके बारे में देखेंगे जो बीमारियां इंसानों में ज्यादातर पाई जाती हैं, उनसे रिलेटेड जो arthropods हैं उनके बारे में मुख्यतः हम पढ़ेंगे। ठीक है, तो मेडिकल entomology क्या होती है? मेडिकल entomology होती है उन arthropods के बारे में पढ़ना जो मेडिकली इंपॉर्टेंट हो, जो इंसानों में ज्यादातर बीमारियां फैलाते हैं। अब बहुत सारे आते हैं इसमें, हम कुछ के बारे में पढ़ेंगे। पहले मॉस्किटो, मच्छर के बारे में पढ़ेंगे। अब मच्छर ना या मॉस्किटो ना, उसकी भी चार मुख्य प्रजातियां हैं, एनाफिलीज, क्यूलेक्स, एडीज और मंसोनिया। तो एनाफिलीज, क्यूलेक्स, एडीज और मंसोनिया, ये चार अलग-अलग प्रजाति हैं। इनके बारे में पढ़ेंगे कि भैया ये कौन-कौन सी बीमारियां फैलाते हैं। फिर हाउस फ्लाई, tsetsefly और ब्लैक फ्लाई। ठीक है, हाउस फ्लाई, tsetsefly और ब्लैक फ्लाई, इनसे कौन सी बीमारियां होती हैं ये देखेंगे हम। फिर आती है sandfly, जिसको कहते हैं फ्लेबोटोमस। अब ना इसमें भी तीन प्रजातियां हैं जिनके बारे में हम पढ़ेंगे कि पहले तो हम पढ़ेंगे कि sandfly से कौन-कौन सी बीमारी होती है, जैसे कि ये है आपकी sandfly. अब इसमें भी तीन प्रजातियां हैं, उसमें है फ्लेबोटोमस अर्जेंटिपिस, पापाटेसी और सर्जेंटी। इन तीनों से अलग-अलग कौन-कौन सी बीमारी होती है ये भी देखेंगे। फिर आएगा आपका सैंड फ्ली और ratflea, इससे कौन सी बीमारियां होती हैं। फिर टिक्स के बारे में पढ़ेंगे। अब टिक में भी ना आपके पास मुख्यतः दो तरह की है, hardtick और softtick. तो हम hardtick से कौन सी बीमारी होती है ये देखेंगे और softtick से कौन सी बीमारी होती है ये देखेंगे। अब ना hardtick में भी यार मेल और फीमेल अलग-अलग होते हैं, उनमें क्या-क्या फीचर्स होते हैं, in fact hard tick soft tick से अलग कैसे है, ये जो है इसको हम एक सेपरेट वीडियो में डिस्कस करेंगे कि भाई hardtick और softtick दोनों अलग-अलग कैसे होती हैं, इसको हम अलग से एक सेपरेट वीडियो में देखेंगे, तो वहां पे हम डिस्कस देखेंगे। उसके बाद होती है mite. तो mite भी हम मुख्यतः हम ट्रॉम्बिकुलेट mite और रिच mite, इनसे कौन सी बीमारियां होती हैं ये देखेंगे। उसके बाद आती है louse या लाइस, तो louse या लाइस से कौन सी बीमारी होती है ये देखेंगे। फिर रिडुविड बग जो है उससे कौन सी बीमारी, और फिर साइक्लोप्स, इससे कौन सी बीमारी होती है ये देखेंगे, और उनको कैसे याद करना है ये भी हम सीखेंगे। ठीक, तो मेडिकल entomology में सबसे पहले शुरुआत करते हैं हम मॉस्किटोज की। तो भैया मॉस्किटोज जो होता है उसमें पहली चीज तो याद रखना कि एनाफ्लीस से हमको सबको पता है यार, एनाफ्लीस से मलेरिया होता है। अब इसमें तो यार कोई रॉकेट साइंस नहीं है कि एनाफ्लीस से क्या होता है, इसको याद करने का तरीका क्या है, नहीं, इसको सिंपल एनाफ्लीस, फीमेल एनाफ्लीस से मलेरिया होता है, बचपन से अपन पढ़ते आ रहे हैं। ठीक, मतलब बचपन मतलब एमबीबीएस के बचपन से, फर्स्ट ईयर से। उसके बाद आता है क्यूलेक्स। तो क्यूलेक्स से कौन कौन सी बीमारियां होती हैं? क्यूलेक्स से होती है Bancroftian filariasis, Japanese encephalitis, West Nile fever, western equine encephalitis, ये होती है। अच्छा, यहाँ पे साइड में जो लिखी हुई है ना उनको भी देख लेना, उस पर कभी-कभी एमसीक्यूज मिले थे, जैसे ये सेकेंडरी होस्ट या इंटरमीडिएट होस्ट होता है बैंक्रॉफ्टियन फाइलेरियासिस का, ऐसे एनाफ्लीस का भी देख लेना। तो ये थोड़ा सा अलग एमसीक्यू जो मिले थे वो भी मैंने यहाँ डाल दिए। पर अपना मुख्य उद्देश्य क्या है इस वीडियो में, वो आर्थ्रोपोड कौन सी डिजीज कराता है, कैसा दिखता है और इनको याद कैसे करेंगे। ठीक, तो क्यूलेक्स हमने देख लिया, बैंक्रॉफ्टियन फाइलेरियासिस है। एडीज से क्या होता है? एडीज से डेंगू होता है, चिकनगुनिया होता है, yellow fever, Rift Valley fever, filariasis और जीका। मंसोनिया से क्या होता है? मैलियन बुजियन फाइलेरियासिस होता है। उसके बाद चिकनगुनिया होता है, सेंट लुइस इंसेफ्लाइटिस होता है। अब याद कैसे करेंगे और समझेंगे कैसे? देखो पहले तो इनकी फोटोज में याद रखना, एडीज तो हमको अलग ही देखने में समझ, क्योंकि एमसीक्यू में आजकल आपको इमेज बेस्ड आते हैं, तो देखो एडीज तो हमको अलग से समझ में आ जाएगा, इसको टाइगर मॉस्किटो कहते हैं और ये काले रंग का मच्छर है, उसमें सफेद सफेद धारियां, टाइगर में धारियां बनी रहती है ना, ऐसी स्ट्राइप्स रहती हैं, ऐसी एडीज में भी आपको दिख रही है सफेद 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 धारियां रहती हैं पाँव में, शरीर में, सब जगह देखो व्हाइट स्ट्राइप्स है छोटी छोटी, तो इसीलिए इसको टाइगर मॉस्किटो, ये अलग ही पहचान में आ जाता है, ब्लैक कलर का होता है, व्हाइट स्ट्राइप्स होती है। ऐसी मंसोनिया भी जो होता है ना वो भी अलग ही समझ में आ जाता है। मंसोनिया में ब्राउन कलर का होता है विद स्पार्कलिंग विंग्स होते हैं, स्पार्कल्स होते हैं, वो अलग ही आपको समझ में आ जाएगा। तो मंसो, मंसोनिया और एडीज ये दो तो देखने में अलग समझ में आ जाते हैं। कंफ्यूजन किसमें होता है? कंफ्यूजन होता है एनाफ्लीज में और क्यूलेक्स में, दोनों एक से दिखते हैं, हालांकि कुछ डिफरेंशिएटिंग फीचर्स हैं, वो हम अलग से जब मॉस्किटो बॉर्न डिजीज पढ़ेंगे तो उसमें देखेंगे। अभी समझ लो बस कि ना एनाफ्लीज जब फीडिंग करने के लिए बैठेगा ना तो ये इसका जो पीछे का हम्प है इसको उठा के बैठता है, जबकि क्यूलेक्स जो है इसको नीचे रख के ऐसा हम्प बैक जो होता है नीचे रख के बैठता है। दिख रहा है आपको? ये देखो इसका हम्प जो है ऐसा एंगल बनाता है, और ये जो है क्यूलेक्स जो है ये सरफेस के पैरेलल इसका हम्प होता है। तो ऐसे भी समझ सकते हो कि ये बैक उठा के रखता है और ये नीचे, ऐसे इमेज देखोगे तो याद आ जाएगा। हालांकि इसको हम आगे जाके और समझेंगे और अच्छे से याद करेंगे कि कैसे एनाफिलिस और क्यूलेक्स में फर्क हमको समझना है। अभी के लिए सिर्फ इतना देख लो। अब सेकंड चीज आती है बीमारियों को याद कैसे करेंगे। तो यार क्यूलेक्स के लिए तो देखो क्यूलेक्स में ला आ रहा है ना, तो इसकी सारी बीमारियों में ला आएगा। देखो फाइलेरियासिस, ये एल आ रहा है इसमें, फाइलेरियासिस। जापानीज इंसेफ्लाइटिस का भी एल आ रहा है, नाइल में भी एल आ रहा है, वेस्टर्न वेस्टर्न इक्विन इंसेफ्लाइटिस में भी एल आ रहा है। ऐसे याद कर सकते हो एक तो क्यूलेक्स को। दूसरा एक और तरीका है, क्या है वो? आ, दूसरा तरीका है देखो सी यू, क्यूलेक्स का सी यू है, सी यू से हो गया क्यूट। अब देखो आ, जितने भी जापानीज लड़के लड़कियां हैं वो बहुत ही क्यूट दिखते हैं, जितने भी बैंकॉक के लड़के लड़कियां आपको मिलेंगे वो भी बहुत क्यूट दिखते हैं। इनफैक्ट ना आप वेस्टर्न कपड़ों में लड़के लड़कियों को वेस्टर्न कपड़े पहना दो उसमें भी वो क्यूट लगते हैं। तो कैसे याद किया हमने? क्यूट के साथ क्या याद किया? जापानीज क्यूट लगते हैं, बैंकॉक वाले क्यूट लगते हैं, और वेस्टर्न कपड़े अगर पहना दो, नहीं मैं ये नहीं बोल रहा इंडियन कपड़ों में ट्रेडिशनल में क्यूट नहीं लगते हैं, सिर्फ याद करने का तरीका है कि वेस्टर्न में भी क्यूट लगते हैं। तो कैसे याद किया हमने? बैंकॉक वाले western, Japanese western, sorry Bangkok वाले क्यूट, जापानीज क्यूट और वेस्टर्न कपड़ों में क्यूट। तो बैंकॉक से बैंक्रॉफ्टियन हो गया, जापानीज से जापानीज इंसेफ्लाइटिस हो गया, वेस्ट से वेस्टर्न से वेस्टर्न एक्यूट इंसेफ्लाइटिस और वेस्टर्न से वेस्ट नाइल फीवर हो गया, और क्यूट से क्या हो गया? सी you cute, तो सी यू क्यूलेक्स। ऐसे भी याद कर सकते हो। दो तरीके हैं क्यूलेक्स से होने वाली बीमारियों को याद करने के लिए, समझ गए? तो ऐसे याद कर सकते हो क्यूलेक्स से कौन सी बीमारियां होती हैं। फिर आता है एडीज से कौन सी बीमारियां होती हैं। तो अब यार एडीज को याद करने के लिए ना एक छोटा सा निमोनिक याद कर लो, डोंगे में फिल रिफ्ट वैली का जायकेदार येलो चिकन, है ना। तो डोंगे में फिल रिफ्ट वैली का जायकेदार येलो चिकन। तो ये ड्राइंग देख लो एक बार, ये है आपका डोंगा, इसमें अपन फिल कर रहे हैं, ये वैली दिख रही है, इसमें रिफ्ट वैली से लाया हुआ येलो रंग का चिकन जायकेदार, समझ गए? आप बोलोगे कि आप ऐसा नहीं है भैया कि नॉन वेज वाले और वेज वाले, वेज वाले बोलेंगे सर ये सब क्या कर रहे हो यार, ये सिर्फ याद करने का तरीका है। और इस वीडियो को बनाते समय किसी भी येलो चिकन को हार्म नहीं किया गया है। देख रहे हो ये येलो चिकन कितना खुश है, इसको बस इसके अंदर डाल रहे हैं भैया और कुछ नहीं कर रहे, ठीक है। तो एकदम खुश है, किसी भी जानवर को इसमें प्रताड़ित नहीं किया गया है। तो डोंगे में फिल रिफ्ट वैली का जायकेदार येलो चिकन, इसका निमोनिक कैसे है? डोंगे में, डोंगे is dengue, fil is filariasis, Rift Valley is Rift Valley fever, और जायकेदार is Zika virus, yellow is yellow fever, chicken is chikungunya, ठीक है। तो डोंगे में फिल रिफ्ट वैली का जायकेदार येलो चिकन, तो एडीज से ये सब होता है। इनफैक्ट एडीज और आ, डेंगू ये तो आपको याद ही होना चाहिए, और उसके लिए सबसे अच्छा तरीका है एडीज में देखो डी आता है तो डी फॉर डेंगू, तो एडीज से डेंगू ये तो आपको कंठस्थ होना चाहिए। कुछ चीजें हैं जो आपको फेल करा सकती हैं, उनमें से एक ये एडीज है, ठीक है। तो एडीज का क्या है आपका निमोनिक? डोंगे में फिल रिफ्ट वैली का जायकेदार येलो चिकन, याद रहेगा, ऐसे आप याद कर सकते हो। फिर आता है मेंसोनिया से कौन सी बीमारियां होती हैं, तो देखो यार नाम में ही बीमारी छुपी हुई है। मेंसोनिया का जो एम है उससे हो जाएगा मैलियन फाइलेरियासिस, जो एस है उससे हो जाएगा सेंट लुइस इंसेफ्लाइटिस, और निया, आखिरी में निया आ रहा है, निया किसमें आता है? चिकनगुनिया, तो निया निया मेंसोनिया चिकनगुनिया, ऐसे याद हो जाएगा, ठीक। तो ऐसे याद कर सकते हो आप मेंसोनिया में। तो मॉस्किटोज की चारों बीमारियां तो अब हम भैया इंसिफ अब एनाफिलीज का नहीं सिखाएंगे यार, ये तो बचपन से पता है कि एनाफिलीज से मलेरिया होता है, ठीक है। तो आ, ये हो गए आपके मॉस्किटोज। उसके बाद आगे चलते हैं, उसके बाद आएंगी फ्लाइज। तो फ्लाई में पहली तो आ जाएगी यार हाउस फ्लाई। तो हाउस फ्लाई से तो सीधा सा फंडा है कि जितनी भी आपकी आ, पानी से होने वाली बीमारियां हैं वो सब याद कर लेना, टाइफॉइड, पैराटाइफॉइड, कॉलरा, अमीबियासिस, ये सारी आपकी पानी से होने वाली बीमारियां या गंदे पानी गंदे खाना खाने से होने वाली बीमारियां सब हाउस फ्लाई के साथ आ जाएंगी, ठीक है। एक इंपॉर्टेंट चीज याद रखना हाउस फ्लाई में कि भैया इससे ये काटती नहीं है। हाउस फ्लाई जो होती है ना ये काटती नहीं है, ये करती क्या है, मतलब ये कहना चाहिए कि आपको आ, वो कैसे करेंगी, बीमारी कैसे फैलाएंगी, बीमारी ये फैलाती हैं आपकी आ, जो जहां भी जिस चीज पे भी वो बैठती हैं वहां अपना सलाइवा गिरा देती हैं, वहां वॉमिट कर देती हैं, तो वो चीज पूरी लिक्विफाई हो जाती है। फिर जब वो लिक्विफाई हो जाती है फिर उसको सक कर लेती है। तो ये कभी भी बाइट नहीं करती, ये सवाल याद रखना, ठीक है। अब हाउस फ्लाई वाली चीजें तो सिखाने की जरूरत नहीं है, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कौन सी बीमारियां कराती हैं, टाइफाइड, पैराटाइफाइड, कॉलरा, अमीबियासिस, पोलियोमाइलाइटिस। अब आती है आपकी सिट्सी फ्लाई। पहले तो यार इसका प्रोनाउंसिएशन में ही जान निकल जाती है। एक तो ना बचपन से कैसे याद करता हूँ मैं, तो मैं सच बोलूँ ना तो मैं इसको कैसे प्रोनाउंस करता हूँ, मैं इसको प्रोनाउंस करता हूँ टिसी टिसी फ्लाई, ये गलत प्रोनाउंसिएशन है, पहले ही बता दे रहा हूँ। क्यों? क्योंकि ना मेरी बचपन से बहुत ही बुरी आदत है, मैंने ये जो जहाँ भी साइलेंट हो जाते हैं चीजें, या साइलेंट में पंगा क्या हो जाता था ना, अब वो बोलते हैं गवर्नमेंट, गवर्नमेंट की स्पेलिंग क्या है, गवर्नमेंट, है ना, पर बोलते हैं गवर्नमेंट। तो मैं इसको याद कैसे करता था, मैं इसको याद करता था गवर्नमेंट, जिससे कि मैं ना एन ना खा जाऊं। क्योंकि प्रॉब्लम ये है, अगर मैं इसको गवर्नमेंट बोलता था ना तो मैडम ऐसा लाल रंग का बड़ा सा गोला लगा देती थी, स्पेलिंग गलत है दादा, तुमने साइलेंट क्यों किया, हमारी थोड़ी गलती है। तो मैं इसको गवर्नमेंट बोलता था, जिससे मेरे को स्पेलिंग याद रहे, इसीलिए मैं ना इनफैक्ट आज तक सिट्सी फ्लाई को टिसी टिसी फ्लाई कहता हूँ। पर ये गलत प्रोनाउंसिएशन है। सही प्रोनाउंसिएशन क्या है? सही प्रोनाउंसिएशन ना, अब तुम यूके साइड अलग है और यूएस साइड अलग है। अगर यूके साइड जाओगे ना तो ये पहला टी खा जाएंगे, वो वो कहेंगे सिट्सी फ्लाई, मतलब स्पेलिंग वही रहेगी पर ये पहला टी साइलेंट कर देंगे, सिट्सी फ्लाई बोलेंगे। जबकि अगर यूएस साइड जाओगे ना तो वो क्या कहेंगे, इसको आखिरी का एस खा जाएंगे, मत, मतलब सेकंड एस खा जाएंगे, ये इसको प्रोनाउंस करेंगे टिट्सी फ्लाई, सिट्सी फ्लाई, टिट्सी फ्लाई। तो यूएस यूके में एक जगह एस खा जाते हैं, एक जगह टी खा जाते हैं, मतलब साइलेंट कर देते हैं, स्पेलिंग सेम रहती है। तो आप सिट्सी फ्लाई भी बोल सकते हो और टिट्सी फ्लाई भी बोल सकते हो। ज्यादातर जगह इसको सिट्सी फ्लाई, इनफैक्ट गूगल पे भी आप सर्च करोगे तो सिट्सी फ्लाई बोलेंगे, ठीक है। तो प्रोनाउंसिएशन याद रखना सबसे पहले, तो वहां मत फंसना। आप कौन सी बीमारी कराता है ये, तो स्लीपिंग सिकनेस कराता है। और ये क्या होता है, तो ये सेकेंडरी या इंटरमीडिएट होस्ट होता है। याद कैसे करेंगे, तो देखो जो सिट्सी फ्लाई है ना, उसमें देखो सिट्सी, तो सा दोनों जगह सा सा आ रहा है, तो सा से क्या हो गया स्लीपिंग, सा से हो गया सिकनेस। तो दो सा या दो एस है, तो एक एस से स्लीपिंग हो गया, एक एस से सिकनेस हो गया, सिट्सी फ्लाई स्लीपिंग सिकनेस, याद रहेगा। तो ऐसे याद कर सकते हो कि सिट्सी फ्लाई से क्या होता है। अब दिखने में कैसे, यार हाउस फ्लाई का तो बताने की जरूरत नहीं है, दिखने में कैसी होती है सबने देखी है, थोड़ी देर दरवाजा खुला रख दो बारिश में, अभी दिख जाएगी हाउस फ्लाई कैसी होती है। सिट्सी फ्लाई को देखोगे ना तो ऐसी ब्राउनिश कलर की होती है, ठीक है। अब ब्लैक फ्लाई की बात आती है तो ब्लैक फ्लाई तो दिखने में यार वो ब्लैक कलर की होगी, इसमें क्या है। अब बीमारी कौन सी कराती है, ये बीमारी कराती है ऑन्कोकैर्सियासिस या रिवर ब्लाइंडनेस। अब इसको याद कैसे करेंगे कि ब्लैक फ्लाई ऑन्कोसर्सियासिस कराती है, तो ऑन्को सी एच ओ आर है, को, को को हिंदी में कैसे लिखेंगे, को, को यानी क आ रहा है इसमें। ऐसे तुम अगर ब्लैक फ्लाई देखोगे तो उसमें भी क आ रहा है, है ना। और क से क्या होता है, काला, काला मतलब ब्लैक, ब्लैक मतलब ब्लैक फ्लाई। तो ऐसे याद कर सकते हो कि भैया अंको में भी क आता है और।
क से होता है काला, काला मतलब ब्लैक, तो ब्लैक फ्लाई। और ऑन्को में भी क आता है, ब्लैक में भी क आता है, तो दोनों तरीके से याद कर सकते हो। मैं याद करता हूँ ऑन्को में आता है को, को मतलब क, क से हो जाएगा काला, काला मतलब ब्लैक, ब्लैक मतलब black fly, onco black fly. तो ऑन्कोकैसियासिस से ब्लैक फ्लाई से ऑन्कोकैसियासिस होता है, ठीक है। तो ब्लैक फ्लाई ऑन्कोकैसियासिस कराता है, ये हमने याद कर लिया। अब आती है आपकी important, that is sand fly. अब ना इमेज बेस्ड क्वेश्चन में sandfly पे बहुत आता है, तो इसकी फोटो याद रखना। sandfly दिखती कैसे है, इसको पहचानने का सबसे अच्छा तरीका होता है इसकी पंख की मार्जिन पे ये आपको दिख रहे हैं छोटे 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 बाल हैं, दिख रहे हैं, ये ऐसे बाल निकले हुए निकले हुए निकले हुए दिख रहे हैं सबको। ये ऐसे बाल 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 बाल, वैसे तो पूरे शरीर पे ही इसके बाल होते हैं, लेकिन पंख पे के मार्जिन पे भी आपको बाल दिख रहे हैं। इससे अलग ही पे पहचाना जाती है, भाई पंख की मार्जिन पे बाल हैं, sandfly है ये, खत्म हो गई बात, ठीक है। अब sandfly कराती क्या है? sandfly को पहली चीज तो याद रखना, बोलते हैं फ्लिबोटमस। फ्लिबोटमस sandfly का नाम होता है। अब फ्लिबोटमस या sandfly कौन सी बीमारी कराती है? तो ये कराती है ओराया फीवर, काला आजार, ओरिएंटल सोर, ये सब कुछ। इसके हैबिटेट के बारे में भी कभी-कभी एमसीक्यू आते हैं। तो ये कहाँ पाई जाती है? तो पेड़ों या दीवारों के में जो छेद होते हैं या दरारें होती हैं ना, वहां पे ये ज्यादातर sandfly आपको पाई जाती है। पहचानने के लिए अगर इसके लेग्स देखोगे आप तो बॉडी से दुगनी लंबाई के होते हैं। ये देखो कितने लंबे लेग्स हैं इसके, दिख रहे हैं कितने लंबे लेग्स हैं इसके। तो लेग्स जो होते हैं बॉडी से दुगनी लंबाई के, पर इससे ज्यादा अच्छा पहचानने का तरीका है इसके जो पंख होते हैं, पंख की, इसके जो पंख होते हैं ना, पंख की मार्जिन पे आपको महीन बाल मिलेंगे, फाइन हेयर्स मिलते हैं। बस ये खूब सारे खूब सारे ऐसे फाइन हेयर्स आपको जो मिलते हैं, उससे आप पहचान जाओगे कि भाई साहब ये sandfly है, ठीक है। तो ये हो गया। अब इसकी भी अलग-अलग स्पीशीज में फ्लेबोटमस अर्जेंटिपिस होती है, फ्लेबोटमस पापाटसी होती है, फ्लेबोटमस सर्जेंटी होती है। ये कौन-कौन सी बीमारी कराती हैं, इनको भी याद रखना है। तो फ्लेबोटमस अर्जेंटिपिस जो होती है ना, वो कराती है काला आजार। फ्लेबोटमस पापाटसी जो होती है वो कराती है sandfly फीवर और ओरिएंटल सोर, और फ्लेबोटमस सर्जेंटेसी, सर्जेंटी जो होती है वो कराती है ओरिएंटल सोर। इसको याद कैसे करेंगे वहां मैं आ रहा हूं, पर उससे पहले हमको एक चीज याद रखनी है, that is काला आजार को कहते हैं विसरल लिशमेनियासिस और ओरिएंटल सोर को कहते हैं क्यूटेनियस लिशमेनियासिस। तो ये भी याद रखना। क्यों पता है, आजकल ना, आजकल के एग्जामिनर एमसीक्यू बनाने वाले डेढ़ शाणे हो गए। वो बोलेंगे ये होशियार लोगों को ये तो पता है कि फ्लेबोटमस अर्जेंटिपिस से काला आजार, काला आजार फ्लेबोटमस अर्जेंटिपिस कराती है, जबकि ओरिएंटल सोर जो है फ्लोबोटमस सर्जेंटी या पेप्टिसिका आती है। लेकिन अगर हम इनको दूसरा नाम दे देंगे तो ये कैसे, विसरल लिशमेनियासिस किससे होता है? अब तुम्हारी हवाई उड़ जाएंगे, बोलेंगे यार ये तो अर्पित सर ने पढ़ा ही नहीं था। भैया पढ़ाया था, ब्रैकेट में था, तुमने देखा नहीं कि क्यूटेनियस लिशमेनियासिस, विसरल लिशमेनियासिस। तो याद कैसे करेंगे? मैं कैसे याद करता हूँ, देखो मैं याद करता हूँ जब ना आ, बंदा प्यार में होता है तो बंदा जो है मस्त किसी बंदी के प्यार में है, ठीक है। अब ना ये बंदे का जो बेस्ट फ्रेंड है ये बोलेगा भाई वो बंदी जो है ना, वो बंदी बहुत उड़ी में रहती है, वो अच्छी नहीं है, उसको छोड़ दे। तो ये क्या बोलेगा, भाई ये तो प्यार में है। ये बोलेगा नहीं भैया मेरी बंदी भले ही उड़ी में रहती है लेकिन बहुत क्यूट है। मतलब ये क्या कहेगा, मेरी बंदी उड़ी में रहती है मगर फिर भी ये क्यूट है, ठीक है, क्यूट लग रही है, थोड़ी सी तो लग रही होगी। तो बंदी उड़ी में रहती है लेकिन क्यूट है, तो उड़ी क्यूट, उड़ी में क्यूट, उड़ी में क्यूट, याद रहेगा, उड़ी में क्यूट। उड़ी से क्या हो जाएगा, उड़ी से हो जाएगा ओरिएंटल सोर और क्यूट से हो जाएगा क्यूटेनियस। तो ओरिएंटल सोर का दूसरा नाम क्यूटेनियस लिशमेनियासिस, ओरिएंटल सोर का दूसरा नाम क्यूटेनियस लिशमेनियासिस, उड़ी में क्यूट, याद रहेगा। लेकिन जब यही बंदी जो है ना, यही बंदी इसको छोड़ के चली जाएगी तो फिर ये क्या बोलेगा, बोलेगा नहीं यार वो बंदी अच्छी नहीं थी, वो बुरी थी, उसका दिल काला था। तो ये बंदा बोलेगा भाई साहब उसका दिल नहीं काला था, उसका तो ना अंदर का सारा आइटम, मतलब उसके सारे विसरा काले थे, सिर्फ दिल काला नहीं था, सारे विसरा काले थे, इसीलिए छोड़ के चली गई। बुरी थी वो, बुरी थी, ऐसा नहीं है लड़की बुरी होगी, लड़का भी बुरा हो सकता है, लेकिन ये तो अपने भाई का साथ ही देगा ना, तो बोलेगा उसका दिल काला नहीं, पूरे विसरा काले थे। तो काले विसरा, सिंपल। कैसे याद रखोगे इसको, काले विसरा, विसरा किसको बोलते हैं, इंटरनल ऑर्गन को बोलते हैं, तो काले विसरा, तो काले विसरा, काले से क्या हो जाएगा, काले से हो जाएगा काला आजार और विसरा से हो जाएगा विसरल लिशमेनियासिस, याद रहेगा काले विसरा। जब बंदा प्यार में है तो बोलेगा उड़ी में भी क्यूट लगती है, जब बंदी छोड़ के चली गई तो बोलेगा दिल काला नहीं, उसका तो सारे विसरा काले थे, तो काला विसरा, तो काला विसरा, काला काला आजार, विसरा विसरल लिशमेनियासिस। उड़ी में क्यूट, उड़ी ओरिएंटल सोर, क्यूट क्यूटेनियस लिशमेनियासिस, याद रहेगा। ऐसे याद कर सकते हो, मैं तो ऐसे याद करता हूँ, बाकी आपकी इच्छा पर निर्भर करता है। ठीक, तो पहले तो हमने ये याद कर लिया कि काला आजार को विसरल लिशमेनियासिस कहते हैं, ओरिएंटल सोर को क्यूटेनियस लिशमेनियासिस कहते हैं। अब याद करना है कि भैया फ्लिबोटमस ओराया फीवर काला आजार ओरिएंटल सोर कराती है। मतलब पहली चीज तो कि sandfly को फ्लिबोटमस बोलते हैं और वो ओराया फीवर, काला आजार और ओरिएंटल सोर कराती है, ये कैसे याद करेंगे? ठीक, तो इसको याद करने के लिए ना ये वाली ड्राइंग का एक हिस्सा बस देखो। अभी ये वाली ड्राइंग का एक हिस्सा, ये देखो, ये आदमी खड़ा है, ये आदमी कौन है ये हम बाद में बताएंगे। इसके हाथ में एक पेपर है, इंश्योरेंस कंपनियां होती है ना, उसमें से एक पेपर ओरिएंटल इंश्योरेंस कंपनी होती है, उसका कागज है और उस पर खूब सारे काले रंग की रेत पड़ी हुई है, समझ गए? तो ओरिएंटल इंश्योरेंस, इसके हाथ में जो कागज है उसमें ओरिएंटल इंश्योरेंस कागज पे काले रंग की बहुत सारी रेत पड़ी हुई है, जो कि हवा चली तो ऐसी फैल के उड़ रही है, दिख रही है। तो ओरिएंटल इंश्योरेंस पे जो काली सैंड है वो फैल के उड़ रही है। तो कैसे याद करो, क्या है इसका निमोनिक? काली ओरिएंटल सैंड फैल के उड़ी, काली ओरिएंटल सैंड फैल के उड़ी। तो काली से काला आजार, ओरिएंटल से ओरिएंटल सैंड, ओरिएंटल सोर, सैंड से sandfly, फैल के से फ्लिबोटमस और उड़ी से उड़ाया फीवर। तो sandfly या फ्लिबोटमस से काला आजार होता है, ओरिएंटल सोर होता है और ओराया फीवर होता है। ऐसे याद कर सकते हो। तो क्या है इसका निमोनिक? काली ओरिएंटल सैंड फैल के उड़ी, याद रहेगा। काली ओरिएंटल सैंड फैल के उड़ी, सैंड से sandfly, फैल के से फ्लेबोटमस, काली से काला आजार, ओरिएंटल से ओरिएंटल सोर, उड़ी से उड़ाया फीवर, याद रहेगा। तो इस ड्राइंग का ये वाले हिस्से का तो हमको याद हो गया। तो याद हो गया आपको, sandfly को फ्लेबोटमस कहते हैं और उससे उड़ाया काला आजार ओरिएंटल सोर। ठीक, अब सेकंड चीज इसकी, इसकी जो स्पीशीज है, प्रजातियां हैं, अर्जेंटिपिस से क्या होता है, पापाटेसी से क्या होता है और सर्जेंटी से क्या होता है, इसको कैसे याद करेंगे? तो पहले तो क्या याद करते हैं कि अर्जेंटिपिस से कालाजार होता है। अब अर्जेंटिपिस जो शब्द है उससे सबसे पहले तो मेरे जहन में जो शब्द आता है ना वो है अर्जेंटीनिया। अब अर्जेंटीनिया जो होता है, तो अर्जेंटीनिया नाम जब याद आता है तो अर्जेंटीनिया से कौन सा स्पोर्ट्स याद आता है? अर्जेंटीनिया से याद आता है फुटबॉल। अब यार जो फुटबॉल है, फुटबॉल में अर्जेंटीनिया, अर्जेंटीनिया टीम में फुटबॉल प्लेयर में कौन से नाम याद आते हैं? वैसे बहुत सारे होंगे, मुझे तो दो ही नाम याद आते हैं, एक होता है मैराडोना, एक है मेसी। ठीक है, अब ज्यादातर इनफैक्ट अब तो मैं ज्यादा फुटबॉल नहीं देखता, क्रिकेट बहुत देखता हूँ। जब मैं फुटबॉल देखता था ना तो ज्यादातर जो अर्जेंटीना वाले प्लेयर्स थे ना एकदम गोरे गोरे होते थे, है ना। तो और इनफैक्ट जो दो नाम मुझे याद है, मैराडोना और मेसी, वो भी एकदम गोरे गोरे हैं। मुझे एक्चुअली सावला या काला अर्जेंटीनियन प्लेयर कोई याद नहीं आता। तो मैंने इसका निमोनिक जो बनाया है वो इसी ड्राइंग के नीचे वाले हिस्से में देखो, ये दिख रहा है आपको, आ, सावला या काला अर्जेंटीनियन प्लेयर। अर्जेंटीना की आपको जर्सी याद है, वो व्हाइट और ब्लू कलर की स्ट्राइप वाली जर्सी होती थी, है ना। तो ये मेरे को जो याद है ना, that is काला अर्जेंटीनियन मैं देखना चाहता हूँ, काला अर्जेंटीनियन दिख रहा है, ये फुटबॉल प्लेयर है, आ, काला है और स्ट्राइप पहना है। अब इसमें ये नहीं बोलना कि भैया काला गोरा बोल दिया आपने नॉल, ये सिर्फ याद करने का तरीका है, ठीक है। तो काला अर्जेंटीनियन, काला अर्जेंटीनियन याद रहेगा। तो काला से काला आजार और अर्जेंटीनियन से अर्जेंटिपिस, सिंपल, काला अर्जेंटीनियन याद रहेगा। तो इस ड्राइंग का ये वाला पार्ट देख लो, ये जो फैल के सैंड उड़ रही थी ना, उससे थोड़ी दूरी पे ये भाई साहब काले अर्जेंटीनियन फुटबॉल खेल रहे थे, ठीक है। तो काला अर्जेंटीनियन, ये देखा आपने फुटबॉल यहाँ पे पत्थर पे मारी ऐसे लौट के इनके पास है, काला अर्जेंटीनियन, काला अर्जेंटीनियन, काला से काला आजार, अर्जेंटीनियन से अर्जेंटिपिस, याद हो गया। काला अर्जेंटीनियन, काला आजार, पी अर्जेंटिपिस। तो फ्लेबोटोमस अर्जेंटिपिस से काला आजार होता है। और काला विसरा तो हमने याद किया था, तो काला आजार को क्या कहते हैं, विसरल लिशमेनियासिस, ये याद हो गया। अब सेकंड चीज इज पापाटेसी से क्या होता है? पापाटेसी से होता है sandfly और ओरिएंटल सोर। इसको कैसे याद करेंगे? तो यहीं पे ऊपर देखो, आ, ऐसे इमेजिन करो कि किसी के पापा जो हैं वो ये किसी के पापा खड़े हैं और उनके हाथ में ओरिएंटल इंश्योरेंस का कागज है जिसपे सैंड है, समझ गए? तो पापा के हाथ में ओरिएंटल इंश्योरेंस और उस पे जो सैंड है वो उड़ रही है, समझ गए? तो पापा सैंड उड़ी, समझ गए? तो पापा सैंड उड़ी, पापा के हाथ में क्या है? पापा के हाथ में आ, जो कागज है उस पे सैंड है और सैंड उड़ी, पापा सैंड उड़ी। तो पापा इज पापा टेसी, सैंड से sandfly फीवर और उड़ी से, उड़ी से ओरिएंटल इंश्योरेंस, पापा सैंड उड़ी, याद रहेगा। तो ऐसे याद कर सकते हो, पापा सैंड उड़ी, तो पापा सैंड उड़ी, उड़ी से ओरिएंटल इंश्योरेंस, या इनफैक्ट इसको उड़ी की जगह आप पापा सैंड या पापा के ओरिएंटल इंश्योरेंस के कागज पे धूल चढ़ी हुई है, ऐसे भी याद कर सकते हो, दोनों तरीके हैं। तो पापा सैंड उड़ी, तो उड़ी से ओरिएंटल सोर, सैंड से sandfly फीवर और पापा से पापाटेसी, याद रहेगा। तो ऐसे याद कर सकते हो कि भैया पापाटेसी से sandfly और ओरिएंटल सोर दोनों होता है, याद रहेगा। अब एक और चीज आ जाती है, that is आपका आखिरी वाला, that is सर्जेंटी। सर्जेंटी किससे हो, सर्जेंटी से क्या होता है? ओरिएंटल सोर कराता है। तो सर्जेंटी से ओरिएंटल सोर कराता है, इसको कैसे याद करेंगे हम? तो देखो इसको ऐसे याद करो कि आ, किसी के ज्यादातर आ, जो पापा लोग होते हैं ना, जो सर्जन पापा होते हैं, ज्यादातर जो सर्जन्स होते हैं अपने जो पापा हैं वो सर्जन हैं, और ज्यादातर इंश्योरेंस कंपनी में वो ओरिएंटल इंश्योरेंस ही कराते हैं। तो सर्जन पापा ओरिएंटल इंश्योरेंस, बस ये लाइन याद रख लो, सर्जन पापा ओरिएंटल इंश्योरेंस। तो सर्जन से पी सर्जेंटी, पापा से पी पापाटेसी, तो ये दोनों कौन से कराते हैं? ओरिएंटल सोर कराते हैं। ओरिएंटल इंश्योरेंस तो ओरिएंटल ओरिएंटल सोर, याद रहेगा। सर्जन पापा ओरिएंटल इंश्योरेंस, सर्जन पापा ओरिएंटल इंश्योरेंस, सिंपल, याद रहेगा। तो ऐसे याद कर सकते हो कि सर्जेंटी से क्या होता है। तो समझ गए, सर्जेंटी से हमने देख लिया, पापाटेसी से देख लिया, अर्जेंटीपिस से देख लिया और sandfly से भी देख लिया। इसकी निमोनिक कौन कौन से हैं? काली ओरिएंटल सैंड फैल की उड़ी, उसके बाद काला अर्जेंटीनियन, उसके बाद पापा सैंड उड़ी और सर्जन पापा ओरिएंटल इंश्योरेंस। तो ये चार निमोनिक आपके sandfly के हैं, वो आपको याद रखने हैं। समझ गए? काली ओरिएंटल सैंड फैल की उड़ी, काला अर्जेंटीनियन, पापा सैंड उड़ी, सर्जन पापा ओरिएंटल इंश्योरेंस, याद रहेगा। तो इससे आप याद कर सकते हो कि भैया sandfly से कौन सी बीमारियां होती हैं और उसकी अलग अलग स्पीशीज जो है उनसे कौन सी बीमारियां होती है। समझ गए? आगे चले, ठीक। उसके बाद आता है आपका सैंड फ्ली। तो सैंड फ्ली से क्या होता है? सैंड फ्ली से होता है अल्सर्स इन फुट। ये कैसे याद करेंगे? तो ये हमको ये वाली अपनी ड्राइंग याद है। अब ये जो फैल के सैंड उड़ी थी वो गिरी थी जमीन पे, तो ये भाई साहब जो आ रहे थे वो सैंड पे फिसल के गिर गए, तो उनके पाँव पे देखो सैंड लग गई और सैंड से छोटे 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 अल्सर हो गए। तो क्या हो गया? सैंड ऑन फुट, तो अल्सर हो गए। Sand on foot ulcers, sand on foot तो अल्सर, सैंड ऑन फुट तो अल्सर्स। तो सैंड से क्या हो जाएगा? सैंड फ्ली, और फुट पे अल्सर तो foot ulcers, ulcers in foot, sand on flea तो अल्सर्स। तो सैंड ऑन फुट, पांव पे रेत लग गई तो अल्सर हो गए, सैंड ऑन फुट तो अल्सर। तो सैंड से सैंड फ्ली, और फुट अल्सर से अल्सर्स ऑन फुट, याद रहेगा। सैंड ऑन फुट तो अल्सर्स, ऐसे याद कर सकते हो आप कि भैया sandfly से क्या होता है। उसके बाद आएगा ratflea. अब ratflea आपको दिख रही है, ratflea से क्या क्या होता है? ratflea से होता है बुबोनिक प्लेग, एंडेमिक टाइफस या म्यूरिन टाइफस कहते हैं उसको, और चिगरोसिस। और इनफैक्ट इसके होस्ट के बारे में अगर हम देखें तो रैट टेपवर्म होस्ट के लिए ये नाम याद रखना, ठीक। अब इसको याद कैसे करेंगे कि भैया ratflea से bubonic plague, endemic typhus, murine typhus, shigellosis, ये सब कुछ होता है। तो इसके लिए ना ये वाली ड्राइंग याद रखो, रैट्स मुंह एंड सेट चीज। चूहा घूम रहा है किसी घर में तो कहाँ जाके रुकेगा उसका मुंह? जहां पे उसको चीज मिलेगी, तो मस्त चूहा मस्त चीज जाके खा लेगा। रैट्स मुंह एंड सेट चीज। तो रैट से क्या हो गया? रैट से तो एक ही बीमारी याद आती है, प्लेग, तो बुबोनिक प्लेग। मुंह से क्या हो जाएगा? मुंह तो म्यूरिन टाइफस। एंड से क्या हो जाएगा? एंडेमिक टाइफस। और चीज से क्या हो जाएगा? Shigellosis. Rats moo ends at plate. In fact इसको थोड़ा और अच्छे तरीके से अगर निमोनिक याद रखना है तो rats moo ends at cheese plate, है ना। तो इसको ऐसे याद करते हो, रैट तो रैट से हो जाएगा ratflea, है ना। मुंह से तो वही हो जाएगा म्यूरिन टाइफस, एंड से तो वही हो जाएगा एंडेमिक टाइफस, चीज से तो वही हो जाएगा चिगरोसिस, और प्लेट से हो जाएगा आपका प्लेग, ठीक है। तो यहाँ पे आप बना दो भैया, एक आपने पूरी की पूरी प्लेट बना दी जिसपे चीज रखा हुआ था, और चूहा आया प्लेट के पास, उसका मुंह जैसे ही प्लेट के पास आया उसने पूरी चीज खा ली। तो रैट्स मुंह एंड्स एट चीज प्लेट। तो रैट से हो गया ratflea, मुंह से हो गया म्यूरिन टाइफस, एंड से हो गया एंडेमिक टाइफस, चीज से हो गया चिगरोसिस, प्लेट से हो गया प्लेग। ऐसे भी याद कर सकते हो, ठीक, इजी है। रैट्स मुंह एंड्स एट चीज प्लेट, ठीक है। रैट्स मुंह एंड्स एट चीज प्लेट। रैट से हो गया ratflea, मुंह से हो गया म्यूरिन टाइफस, एंड से हो गया एंडेमिक टाइफस, चीज से हो गया चिगरोसिस, प्लेट से हो गया प्लेग। याद रहेगा। ऐसे याद कर सकते हो कि भैया ratflea से कौन कौन सी बीमारियां होती हैं, ठीक। तो ratflea भी हमने याद कर लिया। उसके बाद आते हैं टिक्स। तो टिक्स में भी ना hardtick और softtick से अलग अलग बीमारियां होती हैं। इनफैक्ट hardtick में मेल और फीमेल भी अलग अलग दिखती हैं। इनके बारे में हम अलग से पढ़ेंगे, अलग से वीडियो इस पे बनाऊंगा तो अलग से इस पे पढ़ेंगे कि भैया hardtick और softtick में क्या क्या फर्क होता है, और इनफैक्ट hardtick में भी अडल्ट मेल और अडल्ट फीमेल में क्या फर्क होता है ये भी हम देखेंगे, अलग से एक वीडियो बनाएंगे इस पे। मगर अभी सिर्फ बीमारियों के नाम देख रहे हैं। तो hardtick से कौन कौन सी बीमारी होती है? hardtick से होता है टिक टाइफस, केएफडी इंडिया में। केएफडी क्या, केएफडी का मतलब क्या है? केएफडी का मतलब है, ये देखो यहाँ पे लिखा हुआ है केएफडी का मतलब क्यासनूर फॉरेस्ट डिजीज। ठीक है, केएफडी का फुल फॉर्म क्या होता है? क्यासनूर फॉरेस्ट डिजीज। तो KFD Kyasanur forest disease India में hardtick कराता है, उसके अलावा बेबसियोसिस भी कराता है hardtick, टुलेरीमिया भी कराता है, वायरल इंसेफ्लाइटिस, टिक पैरालिसिस और रॉकी माउंटेन फीवर। तो hardtick ये सारी बीमारियां कराता है। तो अब इसको याद कैसे करेंगे कि hardtick कौन कौन सी बीमारी कराता है? तो hardtick वाला निमोनिक याद कर लो कि hard rocking Indian forest babes tolerate viral ticks. ठीक, तो ये वाली ड्राइंग से तुमको याद हो जाएगा। ये देखो कि hard hard rocking Indian forest babe दिख रही है, ये हार्ड कैसा है, ये देखो मस्त बाइसेप्स वाइसेप्स बने हुए हैं इसके, और रॉकिंग कैसे है देखो, मस्त गिटार गिटार बजाती है, तो एकदम रॉक स्टार है, रॉकिंग है। इंडियन फॉरेस्ट में है तो ये देखो इंडिया का झंडा ली हुई है और फॉरेस्ट में है और बेब तो है ही, है ना। तो hard rocking Indian forest babe tolerate viral ticks. तो ये देखो वायरल टिक आके इसको काट रही है, मगर उसके बाद भी देखो भाई एकदम बंदी मस्त स्माइल कर रही है, है ना। तो hard rocking Indian forest babe tolerate viral ticks. तो हार्ड से क्या हो जाएगा? हार्ड से हो जाएगा hardtick, रॉकिंग से Rocky Mountain fever, Rocky Mountain spotted fever, Indian forest से Kyasanur forest disease in India, babe से बेबसियोसिस, टॉलरेट से टुलेरीमिया, वायरल से वायरल इंसेफ्लाइटिस और टिक से tick paralysis. Simple, hard rocking Indian forest babe tolerate viral ticks, याद हो जाएगा। तो ये वाली ड्राइंग से ये निमोनिक और ये निमोनिक से hardtick से कौन कौन सी बीमारियां होती हैं ये आप याद कर सकते हो। ओके, तो ऐसे आप याद कर सकते हो कि भैया hardtick से कौन कौन सी बीमारियां होती हैं। अब आती है softtick. तो softtick से होती है क्यू फीवर होता है, softtick से वही अपना जो क्यासनूर फॉरेस्ट डिजीज है वो होता है, और, और रिलैप्सिंग फीवर। बस याद रखना क्यासनूर फॉरेस्ट डिजीज इंडिया के बाहर कराता है, softtick जो है इंडिया के बाहर केएफडी कराता है और hardtick इंडिया के अंदर केएफडी कराता है। ठीक, तो softtick पे आते हैं। तो इससे होने वाली बीमारियों को कैसे याद करेंगे? तो इससे होने वाली बीमारियों को याद करने के लिए ये वाला निमोनिक याद कर लो, ये वाली लाइन देखो। अगर तुम्हारे पास घर पे बढ़िया सॉफ्ट तकिया है तो क्यों जाके बाहर रिलैक्स करते हो इंडिया के बाहर फॉरेन फॉरेस्ट में? यानी कि सॉफ्ट तकिया घर पे तो क्यों रिलैक्सिंग इंडिया के बाहर फॉरेस्ट में? या फॉरेन लिखा है, या तो फॉरेन में याद कर लो या तो फॉरेस्ट में याद कर लो, तुम पे निर्भर करता है। या तो इसको फॉरेन करके याद कर लो या तो इसको फॉरेस्ट करके याद कर लो। तो निमोनिक क्या है? सॉफ्ट तकिया घर पे तो क्यों रिलैक्सिंग इंडिया के बाहर फॉरेस्ट में, ठीक है। तो अब सॉफ्ट तकिया घर पे, तो ये देखो बढ़िया घर पे सॉफ्ट सॉफ्ट तकिया है इंडिया में, घर पे बढ़िया सॉफ्ट सॉफ्ट तकिया आराम से सो रहा है, लेकिन नहीं, अपनी घर की सॉफ्ट सॉफ्ट तकिया को छोड़ के बाहर के, इंडिया के बाहर के जंगलों में घूमने गया, अब जाके पत्थर पे सो रहा है। देखो कितना सैड सैड है, ये देखो कितना हैप्पी हैप्पी है, तकी सॉफ्ट तकिया पे सो रहा है। तो हमारा निमोनिक क्या है? सॉफ्ट तकिया घर पे तो क्यों रिलैक्सिंग इंडिया के बाहर फॉरेस्ट में। अब सॉफ्ट तकिया से क्या हो गया? सॉफ्ट तकिया, softtick, सॉफ्ट तकिया से हो गया softtick. क्यों से हो गया क्यू फीवर, रिलैक्सिंग से हो गया रिलैप्सिंग फीवर, और इंडिया के बाहर फॉरेस्ट में तो फॉरेस्ट से हो गया आपका फॉरेस्ट डिजीज यानी कि क्यासनूर फॉरेस्ट डिजीज, और इंडिया के बाहर का से हो गया आपका आउटसाइड इंडिया, तो outside India Kyasanur forest disease. समझ गए? तो सॉफ्ट तकिया घर पे तो क्यों रिलैक्सिंग इंडिया के बाहर फॉरेस्ट में, है ना। तो सॉफ्ट तकिया, softtick से कौन कौन सी बीमारी होती है? तो softtick से होती है क्यू फीवर, रिलैप्सिंग फीवर और Kyasanur forest disease outside India, याद रहेगा। तो ऐसे आप याद रख सकते हो कि भैया softtick से कौन कौन सी बीमारियां होती हैं, और softtick और hardtick की फोटोज भी याद रखना, क्योंकि softtick hardtick की फोटोज पे क्वेश्चन आ जाते हैं, और इनफैक्ट hardtick के मेल और फीमेल की फोटोज पे भी आ जाते हैं। तो इनफैक्ट ये सब कुछ हम अलग से जो वीडियो बनाएंगे hardtick versus softtick वाला, उसमें हम समझाएंगे इसको अच्छे से, ठीक। उसके बाद आपको और कौन कौन सी arthropods से होने वाली बीमारियों को याद रखना है, तो भैया mite, mite से कौन कौन सी बीमारी होती है? तो रिकेट्शियल पॉक्स होती है, स्क्रब टाइफस होती है, स्केबीज होती है। mite में भी कुछ स्पेसिफिक ट्रॉम्बिकुलेट mite होती है, उससे स्क्रब टाइफस होता है, इच mite होती है, उससे स्केबीज होता है, ये भी याद रखना है। इनफैक्ट स्केबीज की ड्रग ऑफ चॉइस पे मेरे को कहीं एमसीक्यू दिखा था, तो उसकी ड्रग ऑफ चॉइस 5% परमेथ्रिन होती है, ये भी याद रखना हो तो रख लेना, ठीक। तो mite से कौन सी बीमारी होती है? Rickettsial pox, scrub typhus, scabies, ठीक है। अब इसको याद कैसे करेंगे कि भैया mite से रिकेट्शियल पॉक्स, स्क्रब टाइफस और स्केबीज होता है, तो ये वाली ड्राइंग मेरे को बहुत अच्छी लगती है ड्राइंग ना। हमारा एक डॉगी था रिक्की, है ना, हाँ वो वाला जो था पोमेरियन था। तो रिक्की, रिक्की को ना आ, वैसे तो डॉगीज जो होते हैं अपने वो कहीं भी खुजली उजली हो आराम से खुजा लेते हैं, लेकिन पीठ पे ऊपर की तरफ कहीं खुजली हो ना तो उनका हाथ ही नहीं पहुंचता, मुंह ही नहीं पहुंचता, यहाँ कैसे खुजाएंगे। तो रिक्की ना ऐसी हालत में जब भी किसी पेड़ को देखता था ना भयानक खुश हो जाता था, और क्या सोचता था, सोचता था अरे वाह इस पे जाके मैं ऐसे ऐसे पीठ को रगड़ूंगा तो बढ़िया पीठ भी स्क्रब हो जाएगी और बढ़िया मैं खुजा लूंगा। तो हमारा जो रिक्की था वो क्या सोचता था, रिक्की mite scrub for scabies, समझ गए? तो इसका निमोनिक क्या है? Ricky mite scrub for scabies, मतलब अगर रिक्की खुजा रहा है तो उसको स्केबीज हो सकता है। तो Ricky mite scrub for scabies की आ, रिक्की हो सकता है कि आ, खुजाने के लिए स्केबीज में खुजाए, ठीक है। Ricky mite scrub for scabies. तो रिक्की से क्या हो जाएगा? रिक्की से हो जाएगा रिकेट्शियल पॉक्स, mite से हो जाएगा mite, स्क्रब से हो जाएगा स्क्रब टाइफस, और स्केबीज से तो स्केबीज ही है। तो mite से कौन कौन सी बीमारियां होती हैं? रिकेट्शियल पॉक्स, स्क्रब टाइफस और स्केबीज, समझ गए? Ricky mite scrub for scabies, mite से होने वाली बीमारियां रिकेट्शियल पॉक्स, स्क्रब टाइफस और स्केबीज, याद रहेगा। तो ऐसे याद कर सकते हो आप कि भैया mite से कौन कौन सी बीमारियां होती हैं। अब mite में भी ट्रॉम्बिक्यूलेट mite से होता है स्क्रब टाइफस और इच mite करवाता है स्केबीज। इसको कैसे याद करेंगे? तो हमारी वो वाली ड्राइंग याद है, तो उसी ड्राइंग पे वापस आ जाते हैं। ये जो बंदा ये छोटी सी साइकिल चला के जाके गिर गया ना रेत पे फिसल के, अब इसको चोट लग गई, ये देखो चोट लग गई, तो ये नर्स आई उसको स्क्रब कर रही। ट्रॉमा में आप पहले स्क्रब करते हो ना, उसके बाद फिर सब मरहम पट्टी वगैरह करते हो। तो आ, कैसे याद करोगे? ट्रॉमा में स्क्रब या स्क्रब ट्रॉमा, ऐसे याद कर सकते हो। ट्रॉमा में स्क्रब या स्क्रब ट्रॉमा। तो स्क्रब से हो जाएगा स्क्रब टाइफस और ट्रॉमा से हो जाएगा trombiculid mite. Trauma trombiculid mite, scrub scrub typhus. तो कैसे याद कर सकते हो? ट्रॉमा में स्क्रब, तो ट्रॉमा से हो जाएगा ट्रॉम्बिक्यूलेट mite, स्क्रब से हो जाएगा स्क्रब टाइफस, या फिर सीधा बोल दो स्क्रब ट्रॉमा, है ना। कहीं आपको ट्रॉमा दिख जाए, कोई चोट लगे, तो सबसे पहले कि भाई स्क्रब इट, उसके बाद सब कुछ अपन करेंगे स्क्रब ट्रॉमा। तो यही तो वो कर रही है स्क्रब। तो स्क्रब ट्रॉमा, स्क्रब से स्क्रब टाइफस, ट्रॉमा से ट्रॉम्बिक्यूलेट mite, याद हो गया। तो ट्रॉम्बिक्यूलेट mite का जो निमोनिक है वो क्या है? ट्रॉम्बिक्यूलेट mite का निमोनिक है स्क्रब ट्रॉमा, स्क्रब से स्क्रब टाइफस, ट्रॉमा से ट्रॉम्बिक्यूलेट mite, ठीक। अब आता है इच mite से स्केबीज, इसको कैसे याद करेंगे? तो यार याद है इसके एक हाथ में तो लग गया चोट, दूसरे पाँव में जो था एक पाँव में फुट अल्सर्स हो गए थे। अब एक पाँव जो बचा था ना उसमें हो गया है इसको स्केबीज। अब स्केबीज में आदमी क्या करता है? स्केबीज में आदमी खुजाता ही है ना, तो स्केबीज में इचिंग करता है। ये देखो दूसरे हाथ से दूसरे पाँव में जिसमें स्केबीज है उसमें वो खुजा रहा है, है ना। तो स्केबीज में इचिंग, ये है इसका निमोनिक। स्केबीज में इचिंग, सिंपल, स्केबीज में इचिंग, तो स्केबीज यानी कि स्केबीज, इचिंग से इच mite, तो इच mite क्या कराता है? स्केबीज, स्केबीज में इचिंग, सिंपल, याद रहेगा। तो स्केबीज में इचिंग, तो ये हो गया आपका mite और फिर ट्रॉम्बिकुलेट mite और इच mite, याद रहेगा। ठीक, अब आता है आपका louse या लाइस। अब ना आ, इस पे भी अलग से एक वीडियो बनाएंगे, क्योंकि हेड louse और बॉडी louse अलग-अलग उनमें डिफरेंस क्या होता है, ये सब कुछ हम अलग से एक वीडियो जो बनाएंगे उसमें डिसाइड डिस्कस करेंगे head louse versus body louse को। अभी सिर्फ हमको इसकी बीमारियां देखनी है, कौन सी कराती है louse या लाइस। तो epidemic typhus, relapsing fever, trench fever और पेडिकुलोसिस, ये कराती है louse. अब इसको याद कैसे करेंगे? इसको याद करने का सबसे अच्छा तरीका ये है, क्या है, देखो ये जो बंदा है ना, या मेरे को समझ लो, ये बस मेरे को थोड़ा सावला कर देना इसमें, तो आ, लाउजी और बाल भी हटा देना। तो ये बंदा जो है ये लाउजी फील कर रहा था, तो मस्त जाके बेंच पे रिलैक्स कर रहा है और बढ़िया लैपटॉप निकाला अपना और एपिडेमियोलॉजी टाइप कर रहा है और साथ में पाँव को रिलैक्स करने के लिए गरम गरम पानी में पाँव डाल के रखा है, तो पेडिक्योर भी कर रहा है। समझ गए? तो देखो ये इसको नींद आ रही, यॉर्निंग कर रहा है ना, तो लाउजी फील कर रहा है, फीलिंग लाउजी, लाउजी फील कर रहा था, तो क्या हो गया, ये देखो बेंच पे जाके बैठ गया, रिलैक्सिंग ऑन बेंच, और ये देखो टाइप कर रहा है तो टाइपिंग एपिडेमियो, और ये देखो बढ़िया गरम गरम टब में पाँव डाल के बैठा है विथ पेडिक्योर। तो इसका निमोनिक क्या है, louse या लाइस से होने वाली बीमारियों का, फीलिंग लाउजी तो relaxing on bench and typing epidemio with pedicure, feeling lousy तो relaxing on bench, typing epidemio with pedicure. अब लाउजी से हो जाएगा louse, रिलैक्सिंग से हो जाएगा relapsing fever, bench trench, bench trench, bench trench, तो बेंच से हो जाएगा ट्रेंच फीवर, टाइपिंग एपिडेमियो तो टाइपिंग एपिडेमियो, एपिडेमियो से एपिडेमिक, टाइपिंग से टाइफस तो एपिडेमिक टाइफस, और पेडिक्योर से पेडिक्यूलोसिस, पेडिक्योर से पेडिक्यूलोसिस। समझ गए? तो लाउजी फीलिंग लाउजी तो relaxing on bench and typing epidemio with pedicure. समझ गए? तो ये वाली ड्राइंग से आपको याद हो जाएगा कि louse से क्या-क्या होता है। तो louse से होता है relapsing fever, trench fever, epidemic typhus और पेडिक्यूलोसिस। याद हो जाएगा? गुड। तो ऐसे आप याद कर सकते हो, ठीक। तो ये तो हो गया आपका louse से। उसके बाद आता है रेडोविड बग से क्या होता है। तो रेडोविड बग से होता है चागास डिजीज। तो इसके लिए तो मैं सबसे सिंपल जो निमोनिक है ना, हमेशा से जो मैं याद करता हूँ वो है रेड चोगा। ये देखो, ये भाई जो फिसल के गिरा ना, आ, साइकिल से रेत पे जाया, फिसल के गिर गया। इनको ना सुपरमैन बनने का क्रेज था ज्यादा, तो एकदम ऐसा रेड केप या रेड चोगा पहन के घूम रहे थे। या डॉक्टर स्ट्रेंज बना दो, आजकल वो, अ, ज्यादा डिमांड में है, तो रेड चोगा पहन के भाई घूम रहा था और गिर गया। तो ये रेड चोगा निमोनिक क्या है आपका, ये दिख रहा है रेड चोगा। तो रेड से क्या हो जाएगा, रेड रेडोविड बग, चोगा से चागास डिजीज, चोगा से चागास डिजीज, रेड से रेडोविड बग। तो रेड चोगा, रेड चोगा से रेडोविड, रेड से रेडोविड बग, चोगा से चागास डिजीज, याद रहेगा। तो रेडोविड बग से चागास डिजीज होती है। तो ऐसे हमने याद कर लिया, रेडोविड बग से चागास डिजीज होती है, कुछ ऐसा दिखता है, ठीक। उसके बाद आता है साइक्लॉप्स। तो साइक्लॉप्स से कैसे, कौन कौन सी बीमारी होती है? तो साइक्लॉप्स से होती है गिनी वर्म। याद है ये आ, पानी से होती है बीमारी। तो जो पहले होते थे स्टेप वेल होते थे, स्टेप वेल तो तुमने देखी होंगी ना, स्टेप वेल होती हैं, छोटी छोटी बावड़ी वगैरह देखी होंगी। तो स्टेप वेल से ज्यादातर गिनी वर्म डिजीज होती थी। तो उनको आप सारे के सारे गवर्नमेंट ने स्टेप वेल को क्लोज करा के वहां पे क्या बनवा दिए, सैनिटरी वेल बनवा दिए हैं। तो सैनिटरी वेल बनवाने से फायदा क्या हुआ, गिनी वर्म डिजीज पूरी तरह से खत्म हो गई इंडिया में, ठीक। तो ये एक वाइवा का क्वेश्चन है वैसे, पर अभी हमको देखना है कि साइक्लॉप्स से क्या होता है, गिनी वर्म डिजीज। तो इसको याद कैसे कर सकते हैं, इसको एक तो ऐसे ही याद कर सकते हैं, यही वाली फोटो में देखो, ये छोटी सी साइकिल, इसका साइज देखो, साइकिल का साइज देखो, गिनी साइकिल चला रहा था, पत्थर से टकरा के गिर गया, और रेत भी पड़ी थी उससे फिसल के गिर गया, पत्थर से साइकिल टकरा गई, गिनी साइकिल थी ये, क्या थी, गिनी साइकिल। गिनी से गिनी वर्म, साइकिल से साइक्लॉप्स। या इनफैक्ट इसकी अलग से जो हमारी ड्राइंग है उसको देख लो कि भैया ये देखो इतना बड़ा आदमी देख रहा है, भैया जिस छोटी सी साइकिल में कैसे चलाऊंगा, ओ ये तो गिनी साइकिल है। तो देखो सोच रहे हैं ना, गिनी साइकिल कैसे चलाऊं, तो गिनी से हो जाएगा गिनी वर्म डिजीज, साइकिल से हो जाएगा cyclops, guinea cycle, guinea worm disease, cyclops. तो साइक्लॉप्स से क्या होती है, गिनी साइकिल होती है, समझ गए। अब यहाँ पे इमेज में देखना बहुत इंपॉर्टेंट है, ट्रॉम्बिकुलेट mite की इमेज बहुत इंपॉर्टेंट है, इच mite की इमेज बहुत इंपॉर्टेंट है और साइक्लॉप्स की इमेज बहुत इंपॉर्टेंट है। बाकी रिडुवेट बग भी देख लो, कुछ ऐसा दिखता है, louse या लाइस भी देख लो, कुछ ऐसा दिखता है, इनको भी याद रखना, ठीक है। तो ये हो गए आपके कि भैया mite से, लाइस से, रिडुवेट बग से और साइक्लॉप्स से कौन कौन सी बीमारियां होती है। तो ये सारी हो गई आपकी आर्थ्रोपोड से कौन कौन सी बीमारियां होती हैं, समझ गए। तो इतनी चीजें तो हैं जो आपको पता होनी चाहिए। अब अगर मैं बात करूं सवाल की, तो देखो भाई arthropod Borne disease में अगर आप थ्योरी की बात करो तो एज सच ना आपको वेरी शॉर्ट नोट पे आ सकता है कि इन्यूमरेट करो arthropod Borne disease को, या आपको क्वेश्चन आ सकता है इन्यूमरेट करो मॉस्किटो बॉर्न डिजीज को, ये आपको क्वेश्चन आ सकता है, इन्यूमरेट करो डिजीज को जो sandfly से होती है, तो किसी को भी उठाएंगे और उससे बोल देंगे कि या टिक से होती है या mite से होती है, उनको इन्यूमरेट करो बीमारियों को। तो थ्योरी में एज सच कभी कभार पूछा जाता है सवाल, मगर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है ये वाइवा के लिए। सीधा सीधा वाइवा में सवाल पूछ लिया जाता है, भैया बताओ इससे कौन सी बीमारी होती है, एडी से कौन सी बीमारी होती है, वाइवा में पूछ लिया जाता है। क्यूलेक्स से कौन सी बीमारी होती है, वाइवा में पूछ लिया जाता है। अच्छा, वाइवा से याद आया, एक बहुत प्यारा सवाल है, आ, वाइवा में पूछा ही जाता है, और आ, जो हमारा सियाना, डेढ़ सियाना जो एग्जामिनर होता है ना, उसका जाल फेंकता है वो और आप फंस जाते हो। एग्जामिनर पूछता है, अच्छा बेटा बताओ मलेरिया किससे होता है? आप डेढ़ सियाणे बनते बोलते हो सर मलेरिया एनाफिलीज से होता है। एग्जामिनर बोलता है अच्छा बेटा, एग्जामिनर बोलता है बेटा एनाफिलीज से होता है पक्का? तो बोलते हो ओ ज्यादा अच्छा सवाल जवाब देना है। आप बोलते हो सर फीमेल एनाफिलीज से होता है मलेरिया। बोलेंगे ओ, तो एग्जामिनर बोलेगा अच्छा बेटा फीमेल एनाफिलीज आके हमको काट लेगी तो मलेरिया हो जाएगा। आप बोलते हो हाँ सर। तो बोलता, एग्जामिनर क्या बोलता है, बोलता है नहीं बेटा तुम गधे हो, कोई भी फीमेल एनाफिलीज आके काट लेगी तो मलेरिया थोड़ी होगा। मलेरिया किससे होता है? मलेरिया होता है प्लाज्मोडियम से। तो भैया है ना, फीमेल एनाफिलीज के अंदर वो प्लाज्मोडियम भी तो होना चाहिए, प्लाज्मोडियम से मलेरिया होता है, एनाफिलीज तो सिर्फ उसका वेक्टर है, है ना। तो याद रखना, इस जाल में नहीं फंसना है कि भैया मलेरिया मच्छर से होता है, मलेरिया प्लाज्मोडियम से होता है, एनाफिलीज सिर्फ उसका वेक्टर होता है, ठीक है। एनाफिलीज के अंदर प्लाज्मोडियम, हर एनाफिलीज मच्छर के अंदर प्लाज्मोडियम थोड़ी होगा, है ना। तो ये वाइवा का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें फंसना मत। ओके, तो ये हो गया आपका वाइवा में। आपसे इनफैक्ट आपसे वाइवा में tsetsefly का पूछा जाता है कि इससे क्या होता है, और sandfly, sandfly से कौन सी बीमारियां होती हैं, ये वाइवा का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और हाउस फ्लाई से कौन सी बीमारियां होती हैं, ये तो हमसे बचपन से पूछा जा रहा है, तो ये तो हमको पता ही होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद वाइवा के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन सा है कि भैया hardtick और softtick में डिफरेंस क्या होता है, इसको हम अलग से वीडियो बनाएंगे, उसमें समझाएंगे, ठीक। उसके अलावा hardtick से कौन सी बीमारी होती है और softtick से, ये वाइवा में पूछा जाता है, तो ये आपको पता होना चाहिए। उसके अलावा आपसे वाइवा में जो पूछा जाता है that is louse से कौन सी बीमारी होती है, ये पूछा जाता है। गिनी वर्म डिजीज, ये वाइवा में बहुत पूछा जाता है कि गिनी वर्म डिजीज कौन सी बीमारी करा, आ, किससे होती थी और उसको कैसे रोका गया। तो किससे होती तो ये तो आप बता दो कि साइक्लॉप्स, और कैसे रोका गया तो आप बता दो कि सर स्टेप वेल को हमने बंद कराया और उनकी जगह ज्यादातर हमने सैनिटरी वेल खुलवाए, ठीक है। सैनिटरी वेल पे हमने अलग से वीडियो बनाया हुआ है, आप जाओगे जाके एनवायरमेंट एंड हेल्थ वाले प्लेलिस्ट खोलोगे तो उसमें सैनिटरी वेल पे अलग से वीडियो है, उसको जाके देख सकते हो, उस पर भी क्वेश्चन आता है, ठीक।
तो ऐसे आप वाइवा के लिए ये सारी चीजें याद कर सकते हो। अब बात करें अगर हम एमसीक्यूज की, तो भैया एमसीक्यूज कौन-कौन से पूछे जाते हैं, तो जितने भी अंडरलाइन पार्ट मिलेंगे ना आपको हमारे नोट्स और स्लाइड्स में, वो सभी एंट्रेंस एग्जाम में पूछे गए एमसीक्यूज हैं। तो क्यूलेक्स से कौन-कौन सी बीमारियाँ होती हैं बहुत बार पूछा जाता है, ठीक है। मलेरिया तो ठीक है आपको पता ही है। एडीज से कौन-कौन सी बीमारियाँ होती हैं बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है। मंसोनिया से कौन सी बीमारियाँ होती हैं उस पर भी आपको एमसीक्यूज आया हुआ है, ठीक। उसके अलावा आपको tsetsefly या स्लीपिंग सिकनेस किससे होता है या tsetsefly से क्या होता है ये पूछा जाता है। ऑन्कोकैल्सियासिस किससे होता है ये पूछा जाता है आपको। sandfly पूछ लिया जाता है कि sandfly से कौन सी बीमारियाँ होती हैं, या फिर आपसे पूछ लिया जाता है फ्लेबोटमस से कौन सी बीमारी होती है, या इसमें तो बहुत एमसीक्यू बनते हैं, बता रहा हूं मैं आपको। आपसे पूछ लिया जाता है काला आजार किससे होता है, स्पीशीज, तो अर्जेंटिपिस। ओरिएंटल सोर किससे होता है, तो सर्जेंटी पापटिसी दोनों। और जो डेढ़ शाणे एग्जामिनर है वो आपको क्या एमसीक्यू देंगे, विसरल लिशमेनियासिस किससे होता है या क्यूटेनियस लिशमेनियासिस किससे होता है। तो हमने याद किया था ना उड़ी में क्यूट या काला विसरा, तो उससे आपको पता होगा कि काला आजार कहते हैं विसरल लिशमेनियासिस को और ओरिएंटल सोर कहते हैं क्यूटेनियस लिशमेनियासिस को, तो उससे याद रखना। इनके हैबिटेट पे एमसीक्यू आता है और फाइन हेयर्स किस पे मिलते हैं विंग्स में, इस पे भी एमसीक्यू आता है, ये भी याद होना चाहिए। तो sandfly पे बहुत एमसीक्यू बनते हैं और इनफैक्ट इसकी ना इमेज, भाई साहब इमेज पे तो कई बार एमसीक्यू आया है sandfly की। तो वही पंख में आपको छोटे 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 बाल दिख रहे हैं, हेयर्स, फाइन हेयर्स, तो इससे आप पहचान जाओगे कि भैया ये sandfly है। In fact image based question में आपको ना एडीज पे भी कई बार एमसीक्यू आया है। तो एडीज वो टाइगर मॉस्किटो क्यों बोलते हैं, अपन ने बताया था ना, व्हाइट व्हाइट स्ट्राइप होती है, इस पे कई बार एमसीक्यू आया है, तो इसको भी अच्छे से याद रखना इसकी इमेज को। उसके अलावा आपको एमसीक्यू ratflea पे आया है कि भाई म्यूरिन टाइफस या चिगरोसिस किससे होता है, और रैट टेपवर्म जो है उसके होस्ट पे भी आपको एमसीक्यू आया हुआ है। hardtick से होने वाली बीमारियों पे आया है, और याद रखना इसमें बहुत फंसाते हैं। केएफडी इन इंडिया किससे होता है, केएफडी आउटसाइड इंडिया किससे होता है, इस पे कई बार आपको एमसीक्यू आया हुआ है, तो याद रखना in India hard tick, outside India soft tick से होता है। इस पे कईयों बार आपको एमसीक्यू आया हुआ है, ये याद रखना, ठीक। उसके अलावा आपको ट्रॉम्बिकुलेट mite से क्या होता है या स्क्रब टाइफस किससे होता है, इस पे कई बार एमसीक्यू आया हुआ है। स्केबीज किससे होता है या एच mite से क्या होता है, इस पे कई बार एमसीक्यू आया है। और इमेज के नाम पे ट्रॉम्बिकुलेट mite की इमेज बहुत इंपॉर्टेंट है एमसीक्यू के लिए, इच mite की इमेज भी बहुत इंपॉर्टेंट है एमसीक्यू के लिए, और इनफैक्ट इसकी ड्रग ऑफ चॉइस पे भी आया था, तो वो तो हमने देख लिया था। एक और इमेज that is cyclops, ये मेरे दिल के बड़ा करीब है यार साइक्लॉप्स की इमेज, पता क्यों? क्योंकि ना हम लोग के टाइम पे आ, जो एग्जाम होता था ऑल इंडिया होता था, और ये इनफैक्ट नीट जो सबसे पहला हुआ था ना उसमें भी इमेज नहीं आई थी, लेकिन नीट 2013 से शुरू हुआ था, ठीक है, कि 2000, हालांकि वो दिसंबर 2012 में हुआ था, लेकिन ऑल इंडिया 2013 जो होना था उसकी जगह हुआ था ये। उसके पहले सारे एग्जाम्स जो होते थे ना वो पेपर वाले होते थे, ठीक है। एमसीक्यू के लिए आपको एमआर शीट मिलती थी, उसमें आपको भरना पड़ता था। तो उससे पहले की जो जितनी भी किताबें पढ़ोगे आप ऑल इंडिया की, एम्स की, उनमें कहीं भी इमेज नहीं होती थी। सिर्फ एक इमेज मेरे को पुरानी वाली किताबें उठाओगे ना, एम्स की आती थी और ऑल इंडिया की, उसमें ना सिर्फ एक इमेज थी। बहुत पहले एक बार इमेज आई थी क्वेश्चन की, वो इमेज आई थी साइक्लॉप्स की। तो ना जब हम यूजी में थे, एमबीबीएस के समय जब हम पीजी प्रिपरेशन के लिए किताबें पढ़ते थे, तो जो पुराने क्वेश्चन सॉल्व करते थे, बस एक ही क्वेश्चन था जिसमें इमेज बेस्ड क्वेश्चन आया था, और that was Cyclops की ये वाली इमेज आई थी, और वो गिनी वर्म डिजीज सीधा आ जाता था कि भैया ये जो चीज है ये कौन सी बीमारी कराती है। तो ये इमेज तो हमको तब से याद है। अब तो जिंदगी झंड हो गई है सबकी, अब तो इमेज बेस्ड क्वेश्चन जब से हो गया है ना तब से कुछ भी पूछ लेते हैं ये इमेज काय की है। भैया बच्चा गूगल थोड़ी है कि बता देगा ये इमेज काय की है, पर ठीक है, अब हो गई जिंदगी झंड, क्या कर सकते हैं। हमारी जिंदगी बड़ी अच्छी थी बाय गॉड। तो ठीक, यहाँ खत्म करते हैं हमारा जो arthropod Borne Diseases है। तो इतनी सारी चीजें हैं जो आपको arthropod Borne Diseases में और अलग-अलग आर्थ्रोपोड से कैसी कौन-कौन सी बीमारियां होती हैं और उनको कैसे याद रखेंगे, ये सब कुछ पता होना चाहिए। ठीक, तो इतनी चीजें हैं जो आपको arthropod Borne Diseases के तहत पता ही होनी चाहिए। Thank you.